दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा periodical essay. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे सिलेबस में पूछा जाता है ये periodical essay होते क्या हैं। इनका मतलब होता है न्यूज़पेपर्स में छपने वाले एसे। हम लोग पहले इसकी हिस्ट्री समझने की कोशिश करते हैं कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई होगी। तो दोस्तों, नियो क्लासिकल एज से इंग्लिश लिटरेचर में एक पीरियड था नियो क्लासिकल एज का, उस वक्त ये periodical essays लिखना शुरू हुआ। दरअसल दोस्तों, इससे पहले क्या था, ये न्यूज़पेपर्स वगैरह पर, ये राइटिंग्स वगैरह पर, प्रिंटिंग पर, इन सब चीज़ों पर बैन था। तो 1695 में, याद कर लो, 1695 में इस बैन को हटाया गया। एक वर्ड यूज़ किया जाता है इंग्लिश में, मशरूम ग्रोथ, मतलब एक सडन ग्रोथ होती है ना किसी चीज़ में, तो उस वक्त मशरूम ग्रोथ हो गई थी ये periodical essays लिखने। उस वक्त तक लगभग 600 से ज़्यादा पीरियोडिकल्स छप रहे थे। दोस्तों, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पीरियोडिकल्स के नाम बताता हूँ। सबसे पहले the spectator. Spectator का नाम आपने कई जगह पर सुना होगा। The Tatler, इन सब के अलावा रैम्बलर, आइडलर, एडवेंचरर, ये सारे उस वक्त ना बहुत फेमस थे। इस टैटलर को पब्लिश किया था Richard Steele ने और spectator को Joseph Addison और Richard Steele दोनों ने मिलकर किया था। और दोस्तों, इस spectator को कवर्ली पेपर्स के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसके अंदर सर रॉजर कवर्ली नाम का एक आदमी है जो आता है, जो कैरेक्टर है spectator का, इसलिए इसका नाम कवर्ली पेपर्स के नाम से रखा गया है। ये जो था ना रैम्बलर, इसको पब्लिश किया था सैमुअल जॉनसन ने, और आइडलर इसको भी सैमुअल जॉनसन ने ही पब्लिश किया था। और ये जो था ना एडवेंचरर, इसको सैमुअल जॉनसन और जॉन हॉक्सवर्थ ने मिलकर पब्लिश किया था। एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि जब ये पीरियोडिकल्स छपते थे ना, तो इनके बीच में इंटरवल्स होते थे कि टाइम टू टाइम पीरियोडिकल्स को छापा जाता था, बीच में इंटरवल्स देके, यानी कोई दो दिन बाद में निकलता था, कोई तीन दिन बाद में निकलता था, कोई एक हफ्ते बाद में निकलता था, इस टाइप से। अब जैसे ये टैटलर था, ये हफ्ते में तीन बार निकलता था, यानी दो दो दिन छोड़कर, और इसको एक सिंगल फोलियो शीट पर पब्लिश किया जाता था। जबकि ये spectator जो था, ये भी सिंगल फोलियो शीट पर पब्लिश होता था, लेकिन ये हफ्ते में डेली पब्लिश होता था, जैसे कोई न्यूज़पेपर छप रहा हो उस तरह से। आइडलर वीकली छपता था, जबकि रैम्बलर, रैम्बलर हफ्ते में दो बार छपता था। अब मैं आपको बताता हूं कि ये periodical essays लिखना शुरू क्यों हुआ और किसने किया। मेनली दो नाम याद रख लो, एक तो Richard Steele और एडिसन। इन दोनों के नाम याद रख लो दोस्तों, क्योंकि इन्होंने ये periodical essays लिखना शुरू किया था। ये लोग, अ, लोगों में बड़ी रुचि रखते थे, लोगों के कामों में, खूबियों में और गलतियों में रुचि रखते थे। जो डे टू डे लाइफ में लोग होते हैं ना, उनके कामों में, उनकी चीज़ों में। तो हम कह सकते हैं कि आम आदमी की ज़िंदगी पर लिखना सबसे पहले इन दोनों ने शुरू किया, spectator के थ्रू। देखिए, अगर Richard Steele के खुद के शब्दों में मैं अगर कहूँ तो इस वर्क को लिखने का मकसद क्या था इनका। Richard Steele कहते हैं कि अगर कोई धर्म के मामले में गलती करता है तो चर्च बैठा है उसे सजा देने के लिए, कोई कानूनी मामले में गलती करता है तो कोर्ट बैठी है, लेकिन आम लोग जो गलतियां करते हैं, जो डे टू डे लाइफ में उनकी गलतियां होती है, उनको कौन सजा देगा? तो ये spectator है, जो आम आदमी की गलतियों को हाईलाइट करेगा, उनका मजाक बनाएगा। मतलब कुल मिलाकर के एक समाचार पत्र की तरह इन्होंने शुरू किया periodical essays को। लोगों को हंसाने के लिए, लोगों को कुछ नया सिखाने के लिए ये periodical essays लिखे जाते थे। अब मैं आपको इस periodical essays के कुछ टाइप्स बताता हूँ। देखिए, periodical essays के छह टाइप्स होते हैं दोस्तों। सबसे पहला टाइप आता है एसेज ऑफ कैरेक्टर्स, जिनके अंदर कैरेक्टर इंपॉर्टेंट होते हैं। ऐसे एसेज जिनके अंदर कैरेक्टर इंपॉर्टेंट होते हैं। इस टाइप के एसेज लिखते थे एडिसन और गोल्डस्मिथ। दूसरा टाइप होता है एसेज ऑन कंट्री लाइफ, जो गांव की लाइफ को दिखाना अपने एसेज के अंदर। इस टाइप के एसेज लिखते थे एडिसन और doctor Johnson, doctor Samuel Johnson. तीसरा टाइप है essays on London life, London की लाइफ को दिखाना अपने एसेज के अंदर। इस टाइप के एसेज कौन लिखता था? Joseph Addison, Richard Steele और ऑलिवर गोल्डस्मिथ। चौथा टाइप है एसेज ऑन फैशन, यानी फैशन के ऊपर एसेज लिखना। इस टाइप के एसेज लिखते थे एडिसन। और मॉरल एसेज, यानी जिसमें कुछ मॉरलिटी की बात की जाती है, एडिसन, स्टील, डॉक्टर जॉनसन, ये तीनों लिखा करते थे। और तीसरे टाइप के होते हैं थिएटरिकल एसेज, यानी जिसमें थिएटर्स की बात की जाती है, डॉक्टर सैमुअल जॉनसन और Joseph Addison, ये दोनों लिखा करते थे थिएटर के ऊपर एसेज। तो कुल मिलाकर जो चार पांच नाम आपको देखने को मिलते हैं, Oliver Goldsmith, Addison, Richard Steele, Samuel Johnson, ये सारे के सारे लीडिंग periodical essays थे उस टाइम के। इनमें ये जो थे Joseph Addison, इनके वर्क्स को नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी के राइटर्स ने, प्रोज राइटर्स ने अपने लिए सेफेस्ट मॉडल माना दोस्तों, कि इनका मॉडल यूज़ करके वो प्रोज राइटिंग किया करते थे। डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने भी एडिसन की तारीफ करते हुए कहा है कि अगर आपको इंग्लिश स्टाइल को सीखना है जो कि भद्दी ना हो, और अगर उसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी हो जो आपको अच्छी लगे लेकिन दिखावटी ना हो, तो आपको एडिसन को पढ़ना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको उस टाइम के इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छे एसेज पढ़ने हैं तो आप सर रॉजर एट चर्च को पढ़ सकते हो, the man in black जिसको ऑलिवर गोल्डस्मिथ ने लिखा था, इसको पढ़ सकते हो। तो इस टाइप के एसेज पढ़कर आपको ऐसा नहीं है कि बोरियत फील होगी, बल्कि आपको मज़ा आएगा। इनको जब पढ़ोगे तो ऐसा लगेगा जैसे आप कोई शॉर्ट स्टोरी पढ़ रहे हो और इसके अंदर लाइफ लाइक कैरेक्टर्स हैं, यानी ऐसे कैरेक्टर्स जिनको ज़िंदगी दे रखी है राइटर ने। इन सारे कैरेक्टर्स के अंदर सर रॉजर का कैरेक्टर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सर रॉजर एक ऐसे आदमी हैं जो अच्छाई में विश्वास रखते हैं, लेकिन दुनिया को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करते कि दुनिया जो फॉलो कर रही है उनको फॉलो करने लग जाए। अगर उनको कोई भी चीज़ गलत लगती है तो वो उस चीज़ को फॉलो नहीं करते, उसका, उसकी बुराई भी करते हैं। तो ये सर रॉजर जो थे, ये इनके कैरेक्टर्स में सबसे पहले मेंबर थे, सबसे पहले मेंबर थे जिनको इंट्रोड्यूस किया था एडिसन और स्टील ने। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस टाइप के एसेज क्यों आम जनता पढ़ना पसंद करती थी। सबसे पहले तो ये अफोर्डेबल होते थे, सस्ते होते थे तो हर कोई खरीद लेता था। दूसरा, ये बहुत लंबे नहीं होते थे, एक या दो पेजेस के हो सकते थे तो कोई भी पढ़ सकता था।
तीसरा ये कि लोगों को सोशल और पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स में बड़ा इंटरेस्ट होता है, तब भी इंटरेस्ट था और आज भी इंटरेस्ट है। तो ये ऐसे इन्हीं बातें, यही बातें किया करते थे सोशल और पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स की। और सबसे बड़ी बात तो ये middle class point of view से लिखे हुए थे, इसलिए इनको पढ़ना पसंद करते थे लोग। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता देता हूँ कि एक एक्ट था, एक एक्ट था, लाइसेंसिंग एक्ट था 1647 का। उसके अंदर क्या हुआ था, इस एक्ट के आने के बाद में न्यूज़पेपर्स की फ्रीडम ऑफ स्पीच को ख़त्म कर दिया गया था। जब ये एक्ट एक्सपायर हुआ, इसके एक्सपायर होने के बाद में ये periodical essays अचानक से बूम में आए। डैनियल डेफो वो शख्स थे जिन्होंने the review नाम का वर्क लिखा था और डैनियल डेफो से ही इंस्पिरेशन मिली थी स्टील और एडिसन को, दोनों को। Richard Steele और एडिसन के सक्सेस होने का कारण ही ये था दोस्तों कि उस वक्त की जनता इतनी कोई खास पढ़ी लिखी नहीं थी कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट चीज़ें, डिफ़िकल्ट लैंग्वेज को समझ जाए। उनको चाहिए थी छोटी-छोटी चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें जो वो डे टू डे लाइफ में पढ़ सकें सिंपल लैंग्वेज के अंदर। और Richard Steele और Joseph Addison ने यही काम किया था। दूसरा कारण ये था इनके सक्सेस होने का कि अभी तक वुमेन को यानी कि औरतों को लिटरेचर में नेग्लेक्ट किया जा रहा था, तो इन्होंने अपने लिटरेचर में औरतों और आदमियों दोनों को जगह दी। और एक चीज़ ये कि उस वक्त व्यापारी वर्ग यानी कि मर्चेंट क्लास बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, तो उनको ध्यान में रखते हुए ट्रेड की भी बातें की गई इसके अंदर, व्यापार की भी बातें की गई, इसलिए ये फेमस हो गया। लेकिन आप एक चीज़ नोट करना दोस्तों, एटीन सेंचुरी में तो ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए, लेकिन जैसे ही रोमांटिक एज I, romantic as आते ही ये गिर गए। गिरने का मतलब यह है कि इसमें से लोगों का इंटरेस्ट बिल्कुल ख़त्म हो गया। जितनी ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन डालने की कोशिश की है इस वीडियो में मैंने। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।